दर्द और दुख ये दो ऐसे शब्द हैं जो हिंदी फिल्म दाकश्मीरी फाईल्स का वर्णन करते नजर आते हैं फिल्म का निर्देशन विवेक अगनीहुत्री ने समझा लाए इस समय देश दुनिया में दाकश्मीरी फाईल्स चर्चा का पात्र बनी हुई है कली कूचे से लेकर सडकों तक पर लोग इस फिल्म के बारे में बात कर रहे हैं त्रीएटर्स में टिकेट नहीं मिल रहे हाली में जब एक पत्रकार ने फिल्म के निर्देशक विवेक अगनी होतरी अनपमखेर और एक्ट्रेस पल्लवी जोशी से इस फिल्म को लेकर चर्चा की इस दौरान विवेक अगनी होतरी ने बताया कि उन्होंने ये फिल्म दे कश्मीरी फाइल्स क्यों बनाए उनके अंदर जजबा कहा से आया विवेक अगनिहोत्री ने कहा कि मेरे से लोग लगतार ये सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर मैंने ये फिल्म क्यों बनाई मैंने इस सवाल का जवाब ठीक तरह से वैसे ही दिया नहीं और नहीं दे पाया हूँ जब स्टीवन स्पिलबर्ग ने सिंडलर्स लिस्ट बनाई तो विश्व में एक व्यक्ती ने उन से नहीं पूछा कि आपने ये फिल्म क्यों बनाई हमारे लिए जो इसका दर्द जो इसकी पीड़ा एकसेप्ट करना इतना आसान था कि कोई सवाल नहीं करता कि कितने लाख लोग मरे थे क्या हुआ था लेकिन जब कश्मीरी हिंदूओं की बात आती है तो ये फिल्म आपने क्यों बनाई आप तो कश्मीरी भी नहीं है फिर आपने कैसे ये फिल्म बना दी इतने लोग मरे थे, उतने मरे थे इन्ही सब विवादों को खत्म करने के लिए मैंने ये फिल्म बनाई कुछ चीजें समझाई जा सकती हैं, कुछ महसूस की जाती विवेक ने आगे कहा कि मैं जिस परिवार में बड़ा हुआ, वहां सब कालीदास और नाटि शास्त्र चलता था नाटि शास्त्र कश्मीर में लिखा गया, पंच तंत्र जिसे पढ़कर हम बड़े हुए वे कश्मीर में लिखा गया ओपनिशन कश्मीर में लिखे गए शिव और सरस्वती कश्मीर से आते थे पंचतंत्र जो बच्चा बच्चा पढ़ता है वे सब कश्मीर का है मुझे कभी ऐसा लगा ही नहीं कि यह कश्मीर पंडित है यह कश्मीरी हिंदू है ये कश्मीर है, मुझे तो हमेशा भारत ही लगा मुझे लगा कि जो कुछ भारत का है, हेरिटेज है, परंपरा है वह सब कश्मीर का भी है जैसे सिलिकॉन वेली है केलिफोनिया में ये नहीं सोचते कि वह अमेरिका से अलग है इसी तरह कश्मीर मेरे लिए एक था मैंने जब कश्मीर पर फिल्म बनाई चार साल हमारे दिमाग में भी नहीं आया कि हम कश्मीर पर फिल्म बना रहे हैं हमें लगा कि हम भारत पर फिल्म बना रहे हैं मेरे दिमाग में कश्मीर कभी भारत से अलग था ही नहीं इसी लिए मैंने ये फिल्म बनाई दा कश्मीर फाइल्स बॉक्स ओफिस पर लगतार कमाई कर रहे है ये फिल्म ब्लॉकबस्तर बनने की रह में है शुक्रवार को 3.55 करोड़ शनीवार को 8.50 करोड़ रवीवार को 15.10 करोड़ सोमवार को 15.5 करोड़ टोटल 42.20 करोड़ की कमाई ये फिल्म कर चुकी है ब्यूरो रिपोर्ट दा इंडियन ओपीनिन